आज हम बात करने वाले हैं Ek Phone Se Dusre Phone Me Bluetooth Se App Send Kaise Kar सकते हैं, आइए जानते हैं। तो Bluetooth Se App को शेयर करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर को ओपन करिए। गूगल प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए और सर्च करिए APK Share Pro। यहाँ पर आप APK Share Pro search करेंगे तो ये वाला एक एप्लीकेशन आएगा, APK Share Bluetooth। यहाँ पर इस पर क्लिक करिए तो यहाँ पर इसका लोगो देख सकते हैं, छोटा सा एप्लीकेशन है। इंस्टॉल पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करिए। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद ओपन का जो ऑप्शन आएगा ओपन पे क्लिक करिए। ओपन करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए और आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। अब जो एप्लीकेशन आप शेयर करना चाहते हैं अपने दूसरे फ़ोन में, वो एप्लीकेशन यहाँ पर आप सेलेक्ट करिए। तो जैसे कि हम शेयर करना चाहते हैं फेसबुक लाइट को, तो इसे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक से ज़्यादा एप्लीकेशन शेयर करेंगे तो इस टाइप से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया फेसबुक लाइट को। अब एप्लीकेशंस को सेलेक्ट करने के बाद नीचे सेंड या फिर शेयर का जो ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर शेयर करने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, तो आपको स्लाइड करके इस टाइप से मिलेगा Bluetooth. Bluetooth पे क्लिक करिए। अब यहाँ पर अगर Bluetooth को ऑन करने के लिए कहता है तो ऑन करिए। तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपका Bluetooth बंद होगा तो जब आप सेंड करेंगे, Bluetooth को सेलेक्ट करेंगे तो टर्न ऑन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके Bluetooth ऑन हो जाएगा। अब जिस फ़ोन में एप्लीकेशन को आप सेंड कर रहे हैं अपने उस फ़ोन में Bluetooth को ओपन करेंगे। तो इस फ़ोन में हमने Bluetooth को ऑन किया। Bluetooth को ऑन करने के बाद अवेलेबल डिवाइस में आपके इस डिवाइस का नाम आएगा, तो थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पर इसे रिफ्रेश करिए तो यहाँ से अपना डिवाइस नेम चेक करेंगे। अवेलेबल डिवाइस में आपको यहाँ पर वो नेम मिलेगा। तो जैसा कि देख सकते हैं ये है डिवाइस नेम। अब शेयर करने के लिए आप इस पर क्लिक करिए अपने फ़ोन के डिवाइस नेम पर। उसके बाद आपके इस वाले फ़ोन में एक एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा, तो अगर एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा तो एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में आप चेक कर सकते हैं आपकी एप्लीकेशन की फाइल आना शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पर पूरी फाइल आने के बाद इस पर क्लिक करेंगे, APK पर क्लिक करेंगे। अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो अपने फ़ोन में फाइल मैनेजर को ओपन करेंगे।
उसके बाद एपीके पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर वो एपीके आपको मिलेगा जो एप्लीकेशन आपने सेंड किया है अपने इस फ़ोन में। क्लिक करेंगे, इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे नीचे और थोड़ा सा वेट करेंगे और आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। तो इस तरह से Ek Phone Se Dusre Phone Me Bluetooth Se App को सेंड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।